हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग and welcome back to Paul Gaming channel. तो गाइस आज हम लोग फर्स्ट टाइम खेलने जा रहे हैं car for sale simulator. Yes, एक मतलब कि फर्स्ट टाइम मैं एक इतना बड़ा लाइक गेम खेलने जा रहा हूँ, लाइक काफी हैवी गेम है ये मेरे मुताबिक, मेरे लैपटॉप के मुताबिक। बट या हम लोग फर्स्ट टाइम ये खेलने जा रहे हैं एंड uh, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, car for sale खेलने जा रहे हैं हम लोग। सो, या हम लोग एक नया गेम बनाएंगे। इस इस गेम में बेसिकली हम लोग एक dealership में काम करते हैं, लाइक अपना ही एक dealership है जहाँ पे हम लोगों को कार्स खरीदना होता है एंड uh, इस तरीके के कार्स, यार ये मुझे देख के मस्टैंग जैसा लग रहा है, तो इस टाइप के कार्स हम लोग को खरीदने होते हैं एंड फिर उनको सेल करना होता है। सो, यही है इस गेम का बस काम एंड बस हम लोग को बिलियनर मिलियनर होना है। बट मैं इस गेम में अपना एक टास्क रखने वाला हूँ। हम लोग इस गेम में जाएंगे, गाड़ियाँ खरीदेंगे, गाड़ियों को बेचेंगे एंड फिर हम लोग इतना ज़्यादा पैसा कमाएंगे कि वहाँ से हम लोग इनफ पैसे ला सके हमारे लिए, लाइक हमारे लिए गाड़ी खरीदना हम लोग को, हम लोग अपना एक खुद का शोरूम गराज टाइप रखेंगे जहाँ पे सिर्फ मेरी गाड़ियाँ रहेगी, मैं उन गाड़ियों को सेल नहीं करने वाला। तो हम लोग ऐसे टाइप का कुछ करने वाले हैं। सो फटाफट से चलते हैं, न्यू गेम करते हैं। I know मैंने यहाँ पे एक बार ये गेम को खेल रखा है, बस थोड़ा बहुत मतलब मैंने ऑन किया है, मैंने खेला नहीं है। तो न्यू गेम करते हैं, all your saves will be lost, ठीक है चलेगा मेरे को। तो फटाफट से न्यू गेम करते हैं एंड मैं आप लोगों से सीधा मिलता हूँ। तो ऑल राइट गाइस, तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं इस वर्ल्ड में एंड uh, या यहाँ पे uh, हम लोग के पास या ये सब कुछ है। मैं यहाँ से बाहर नहीं जा सकता हूँ। हम लोग को पहले यहाँ का बेसिक काम करना पड़ेगा। पहले हम लोग को ये ट्रैश कलेक्ट करना पड़ेगा जिससे हम लोग को एक एक एक्सपी पॉइंट्स मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी सही है। एंड यहाँ पे ये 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 भी हो गया कलेक्ट, इसको भी कलेक्ट करो, इन सबको कलेक्ट करना है हमें। ओके भाई साहब ये बहुत कूड़ा है। लाइक I guess हम लोगों ने इसको नया नया खरीदा है, कोई इसको ये किसी और का था I guess पहले पुराना, जिसको हम लोगों ने अभी खरीदा है। एंड लेट्स गो, ये सब कुछ हो चुका है। ओपन ऑफिस, लेट्स सी, हम लोगों के पास एक कंप्यूटर है, इतना मुझे पता है। अब आगे का भी मुझे थोड़ा बहुत पता है कि हम लोगों को गाड़ियों को कैसे बेचना वेचना होता है। बट सबसे पहले रुक जाओ, हम लोग एक काम करते हैं, डेकोरेशन में चलो, हम लोगों को साइन चाहिए। साइन में हम लोगों को इसका नाम बदलना है, रखने वाले हैं अ, कुछ अलग। अ, देखो मैंने अपना माइनक्राफ्ट में भी अपना नाम रखा है पॉल किंगडम, पॉल किंगडम रखा है अपने वर्ल्ड का नाम। सो यहाँ पे भी हम लोग अ, अपने शोरूम का नाम रखने वाले हैं पॉल मोटर्स।
Hope so this gonna work. इसका कलर थोड़ा सा रेड रेडिश कर देते हैं। हाँ ये सही लग रहा है। अपडेट कर दो एंड that's it. अभी वापस चलते हैं कंप्यूटर से एंड uh, अभी हम लोगों को I guess हम लोग निकल सकते हैं। यस, तो ये बेसिकली रिपेयरिंग एरिया है। हम लोग कोई भी गाड़ी खरीदते हैं तो हम लोग को यहाँ पे आके रिपेयर वगैरह करा सकते हैं, हम लोग ट्यून वगैरह करा सकते हैं। ये पता नहीं ये क्या हो रखा है, दिख नहीं रहा है। पेंट वेंट भी करा सकते हैं, इसका ये साइन पता नहीं क्या हो रखा है, बट यहाँ पे ट्यून कर सकते हैं। अभी देखो फिलहाल को तो गेम ही हम लोग को गाइड कर रहा है कि हम लोग को क्या करना है क्या नहीं करना है। फिलहाल को तो ये बता रहा है कि हम लोगों को बस स्टैंड में जाना है, यहाँ से ट्रैवल करना है नेबरहुड को, क्योंकि फिलहाल को हम लोग को गाड़ियाँ खरीदनी है तो गाड़ियाँ हम लोग सिर्फ नेबरहुड से खरीद सकते हैं। एंड ये देखो आते ही मुझे पहले एक गाड़ी दिख चुकी है, जहाँ तक का मेरे को लग रहा है ये कोई वॉक्स वैगन है क्या? Hello madam, E to talk, okay ठीक है, ओके। इसका वैल्यू आठ हज़ार दो सौ इकतीस है, बट मैं इसको खरीद नहीं सकता हूँ। वैल्यू काफ़ी सही है, बट हमारे पास सिर्फ सात हज़ार चार सौ अस्सी रुपये। अगर आप लोग टॉप राइट कॉर्नर पे देख सकते हो अ, मेरा इनकम एंड अपना डे, अभी फिलहाल को मंडे है एंड अपना डे वन है। एंड इसका देखते हैं तीन हज़ार एक सौ बारह रुपये। ये काफ़ी सस्ती गाड़ी है, इसको हम लोग काफ़ी सही खरीद सकते हैं। एंड मैंने इसको खरीद लिया है एंड अ, अभी इस पर बैठते हैं, हम लोग इस पर बैठ के चला सकते हैं। ओके, इंजन ऑन करने के लिए, ओके भाई इसका इंटीरियर देखो काफ़ी ओल्ड टाइप है, बट फिर भी ठीक है, चलेगा मेरे को। ई आई से हम लोग गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। एंड अभी मुझे कैमरा चेंज करना है। अ, ओके फटाफट से इसको लेके, ओके तो अब हम लोग अपनी गाड़ी को ड्राइव कर सकते हैं। तो फटाफट से इसको लेके अ, मैं अपने dealership पे पहुँचता हूँ, फिर आप लोगों से मिलता हूँ dealership में। एंड बहुत ही बढ़िया, मैंने गाड़ी को डैमेज कर दिया है। एक सेकंड, मैं आप लोग को एक और चीज़ तो दिखाना ही भूल चुका हूँ। अ, मुझे इस पहले स्पेस बार दबाने दो। मैं काफ़ी ज़्यादा ख़राब हूँ ऐसे रेसिंग गेम्स के में, तो अगर मुझसे मेरी ड्राइविंग ख़राब है तो प्लीज़ उसको मैनेज कर देना। मैं आपको दिखा सकता हूँ कार। ओ भाई, हमने ये गाड़ी खरीदी है, काफ़ी सही गाड़ी खरीदी है। इस पे बिल्कुल भी ना डैमेज था ना ही पेंट वेंट उतरा हुआ था। ये काफ़ी सही गाड़ी थी। बस फ्यूल 47 था एंड डर्टी हो रखी थी थोड़ी गाड़ी। एंड अभी मैंने थोड़ा दो परसेंट डैमेज कर दिया है, खैर कोई नहीं। एंड मुझे एक चीज़ पता चला है, हम लोग ओके एक सेकंड, मुझे बैठना नहीं है। हम लोग इस गाड़ी को टो करवा सकते हैं रिपेयर वन में, तो मैं इसने इसको रिपेयर वन पे भेज दिया है। अब ये वहाँ पे अपने आप पहुँच जाएगा। हम लोग अपने घर पहुँचेंगे तो ये ऑलरेडी वहीं पे रहेगा, तो हम लोग रिपेयर करवा सकते हैं। अभी मुझे सामने यहाँ पर एक ट्रक दिख रहा है, फटाफट से इस ट्रक के पास पहुँचते हैं। यार इस गेम में इतना धीरे क्यों चलता है यार अपना कैरेक्टर, थोड़ा तेज भी तो भाग सकता है। इस ट्रक का प्राइस देख लेते हैं, ये कितने का बेचने वाला है ये भैया। भाई मैं क्या कर रहा हूँ यार, इसके मुंह पे घुस चुका हूँ मैं बिल्कुल ही। Okay, the report may be fake, you can pay an expert to see the correct results. Okay पाँच हज़ार छः सौ। ओके ये अपने बजट के बाहर है फ़िलहाल को तो। एंड मुझे यहाँ पे सामने काफ़ी सही गाड़ी दिख रही है, कुछ अ, अलग ही एकदम फील है इस गाड़ी का। इसका देखते हैं कि कितने का दे रहा है ये अपने को। इस, भाई सत्रह हजार, तू रहने दे यार, तू क्या बेच रहा है तू ही जानता है, मैं तो नहीं खरीद रहा। सत्रह हजार का गाड़ी अ, मेरे बस की नहीं है ये खरीदना। फटाफट से चलते हैं फिर यहाँ से। I don't think so अपने को यहाँ पे और कोई गाड़ी मिलने वाली है। मुझे वो ट्रक खरीदना है, मुझे वो ट्रक काफ़ी ज़्यादा सही लगा है, अ, मुझे उसको खरीदना है, बट उसके लिए अपने पास फिलहाल को तो पैसे कम पड़ रहे हैं। हमारे पास कोई बार्गेनिंग स्किल्स नहीं है अभी, नहीं तो हम लोग बार्गेन कर सकते हैं। मुझे यहाँ पे एक और गाड़ी दिख रही है, मैं बस एक बारी के लिए इसको चेक करना चाहता हूँ कि ये अ, कितने का है दे रहा है। दो तीन हज़ार का दे दे तो मैं खरीद लूँ। भाई साहब तुम रहने दो यार, बारह हज़ार रुपये, ठीक है यार, मतलब अभी गरीब है तो क्या तुम लोग कुछ भी प्राइस लगा दोगे क्या। फटाफट से ऑफिस चलते हैं हम लोग बस स्टैंड से। अ, बस में भी अपने को दस दस रुपए का भाड़ा जाता है। एंड अपनी गाड़ी आ चुकी होगी यहाँ पे ऑटो रिपेयरिंग के लिए। ये देखो अपनी गाड़ी ऑलरेडी यहाँ पे खड़ी है। फटाफट से इसको रिपेयर कराते हैं एंड इसको सेलिंग पे लगाते हैं। अ, देखते हैं कि कितना हम लोग को इससे मिल सकता है। ई टू टॉक बस फिफ्टी सेवन रुपीज़ लगेगा, चलेगा मेरे को। फिफ्टी सेवन रुपीज़ ही लगने वाला है। जल्दी से इसको रिपेयर कर दो भैया। ओके काफ़ी जल्दी रिपेयरिंग हो रहा है, ये ऑलमोस्ट हो चुका है। भाई साहब दो परसेंट ही डैमेज था, इतना भी कुछ टाइम लगता नहीं है रिपेयर करने को। गाड़ी में घुसती है तो इंजन ऑन करती है एंड मुझे इसका कैमरा चेंज करना है। एक सेकंड एक सेकंड, ऐसा रखना है अपने क्या अपने को कैमरा को। गाड़ी को पीछे लेते हैं एंड यही से सीधा मैं अपने dealership में डालने की कोशिश करता हूँ गाड़ी को। अ, ओके अ, भाई यार क्या बताऊँ मैं अभी इन लोगों को। अरे भाई क्या चल रहा है, इनको कोई रिस्पेक्ट विस्पेक्ट है कि नहीं है? भाई वो बंदा वाइट वाली गाड़ी पे जो बंदा है उस वो सीधा अपनी गाड़ी में मेरे गाड़ी को ठोक के चल चल दिया सीधा। मुझे सही टाइम पे स्पेस बार दबाना नहीं आ रहा है, लाइक स्पेस बार पे ही मैं वो कर पा रहा हूँ ना, क्या बोलते हैं उसको, अ, मतलब अ, क्या बोलते हैं, स्पेस बार से ब्रेक लग रहा है तो मैं स्पेस बार सही टाइम पे दबाना भूल जा रहा हूँ। अभी अब गाड़ी आ चुकी है अपने पास, वेब पेज में चलते हैं। carforsale, ये देखो होंडा सिविक है ये, ठीक है सही है। तो अ, इसका price, you can sell it for a limited price, then you can sell it freely at any price. Since it is a tutorial, you can sell uh, it for a limited price, then you can sell it free at any price. मुझे ये समझ में नहीं आया क्या लिखा है, बट ऑलराइट गाइस, तो अ, अपने लाइक दुकान में काफ़ी सारे कस्टमर आ चुके हैं। एक एक करके बात करते हैं। हाँ जी भाई साहब, आप बताओ। Okay, I will take a minute, the price works for me, I will take it. Okay, so फटाफट से इसको सेल करते हैं। एंड अपना पहला दिन खत्म हो चुका है एंड हम लोगों ने अपनी पहली गाड़ी जो हम लोगों ने खरीदी थी उसको बेच भी दिया है। पॉल मोटर्स का काफ़ी ज़्यादा लाइक वो प्रॉफिट टाइप सा हो चुका है। ऑफिस को बंद करते हैं एंड अभी हम लोग को सोने जाना पड़ेगा, नहीं तो अभी हम लोग को कुछ नहीं करने को मिलेगा। जब तक हम लोग नहीं सोएँगे, अ, सुबह नहीं होगी, तब तक हम लोग को कहीं पे भी गाड़ियाँ वाड़ियाँ दिखने नहीं वाली है, या फिर अगर हम लोग बेचने को भी लगाएँगे तो हम लोग गाड़ी नहीं बेच सकते हैं। एंड अभी फटाफट से चलते हैं अ, इस कंटेनर के अंदर। अ, ये भाई क्या अंधेरा हो रखा है, मेरे को दरवाजा तक नहीं दिख रहा है। ओके, सो आज के दिन में हम लोग का छः हज़ार आठ सौ एट्टी एट रुपीज़ मतलब बेसिकली कहने को जाए तो प्रॉफिट हुआ है। एंड एक सेकंड, मैंने अभी नोटिस किया है कि मैंने अपने स्क्रीन को थोड़ा सा ना गड़बड़ कर रखा है। एक सेकंड, मैं अभी सेट कर देता हूँ इसको, फुल स्क्रीन में सेव करो। ओके, अभी सही है, अभी सब कुछ सही चल रहा है। ऑफिस is dirty, ये आई पता नहीं क्या है, ये पहले भी दिखाता था जब मैंने खेला था, कुछ एक ग्लिच टाइप है। तो ओ भाई साहब, ये क्या गाड़ी है यार, दिखने की तो सही लग रही है यार ये गाड़ी। हेलो मैडम, बताओ कितने की दे रहे हो आप ये गाड़ी? भाई मैं नीचे बैठ बैठ गया हूँ क्या इतना? भाई रहने दो यार, ग्यारह हज़ार तो नहीं, मुझे अभी थोड़ी सस्ती से चाहिए। लाइक ऐसे अभी मैं चार पाँच हज़ार की भी गाड़ी खरीद सकता हूँ। ओ भाई, फॉर सेल, वो हम लोग यहाँ पे घर भी खरीद सकते हैं। ठीक है, मैं इन फ्यूचर ज़रूर एक घर ही खरीदने वाला हूँ, अ, क्योंकि यहाँ पे तो वैसे भी घर अ, हम लोग कंटेनर में रह रहे हैं भाई। देख रहे हो, हम लोग dealership है एंड मेरा गेम थोड़ा सा अटक रहा है, I don't know क्यों, एफ पी एस ड्रॉप हो रहे हैं गेम के, बट ठीक है, इतना आप लोग मैनेज तो कर ही सकते हो मेरे लिए। मेरा पीसी इतना सही है नहीं है, इतना हाई लेवल है नहीं है, तो इतना तो मैं जानता हूँ आप लोग मैनेज कर सकते हो। ये तो गाड़ी अपने बजट में है ही नहीं है। ये बी एम डब्ल्यू है ना, बी एम डब्ल्यू की साइन है अ, सामने से तो। हाँ अ, ठीक है, तो मैं फटाफट से कुछ गाड़ियाँ वाड़ियाँ देखता हूँ एंड फिर आप लोगों से मिलता हूँ। ये गाड़ी मेरे को सही लग रही है, अ, देखते हैं ये मैडम कितने में दे रही है। How are you, some damage, okay damage है इसमें थोड़ा सा, sure maybe there is some damage but it's minimal. And ये गाड़ी है सिर्फ दो हज़ार दो सौ पचास की, सो मैं इसको डेफिनेटली खरीद रहा हूँ इस गाड़ी को। Here are the keys, okay let's go. हम लोगों ने एक और गाड़ी खरीद ली है एंड अभी इस गाड़ी को देखते हैं कि इसमें कितना डैमेज है। पहले ई दबाओ, कार आया, कार पैनल 23% डैमेज है, ठीक है, एंड 10% पेंटेड है, उतना हम लोग रिपेयर करवा लेंगे। काफ़ी चीप में पड़ गई हम लोग को ये गाड़ी। इसको फटाफट से रिपेयरिंग के लिए भेज देते हैं एंड मैं आप लोगों से सीधा और भी दो चार कुछ गाड़ियाँ खरीदने के बाद ही मिलता हूँ।
ऑल राइट, तो गाइस यार मैंने दोनों गाड़ियों को लाके यहाँ पे रख दिया है। ये वाली गाड़ी हम लोग को कुछ 9300 के आसपास की पड़ी है, आई मीन नौ साढ़े नौ हज़ार की पड़ी है, तो मैंने इस पे तेरह हज़ार रुपये लगाया है। एंड इस वाली गाड़ी पे हम लोग का कुछ कुल मिला के ढाई हज़ार के आसपास खर्च हुआ है, तो मैंने इस वाली गाड़ी को पाँच हज़ार रुपये लगाया है। हम लोग को डबल प्रॉफिट अगर मिल पाए तो मिल जाएगी, बहुत ही बढ़िया है। एंड फिलहाल को अगर आप लोग नोटिस करोगे तो ऊपर लेफ्ट साइड को लिखा आ रहा है you have skill point. So मेरे पास एक स्किल पॉइंट है। अब या तो मैं स्किल पॉइंट से ये खरीद सकता हूँ, you can clean your vehicle using sponge. इससे लोग हो सकता है कि हम लोग के गाड़ी को अच्छे प्राइस में खरीद सके। एंड मुझे पता है अगर हम लोग गाड़ी साफ करते हैं तो उससे भी हम लोग को ई एक्स पी मिलती है। तो बार्गेनिंग हम लोग हो सकता है बाद में ले सकते हैं, बट मैं पहले स्पॉन्ज के साथ जाऊंगा। अ, मुझे पहले स्पॉन्ज चाहिए होगा। एंड अभी मैं स्पॉन्ज को निकालूं कैसे? अ, एक सेकंड, वेट अ सेकंड। अभी स्पॉन्ज को निकालना कैसे है यार, वही तो नहीं मालूम मेरे को। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो ये होगी है, मेरे को मालूम ही नहीं है कि स्पॉन्ज को निकालना कैसे है। अ, एक सेकंड, कुछ भी बटन से कुछ भी नहीं हो रहा है। I don't know sponge को कैसे निकालना है। ऑल राइट गाइस, तो मुझे पता चल गया कि हम लोग को कैसे क्या करना है। एंड उस वाली गाड़ी के लिए दो कस्टमर आ चुके हैं। मैं पहले देखता हूँ कि ये लोग कस्टमर लोग क्या प्राइस देते हैं। I am preparing to leave. Oh no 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 no, तेरह हज़ार मैंने कहा है एंड ये हम लोगों को बारह हज़ार देने को तैयार है। Not bad. But मैं पहले एक बार उस वाले अंकल से भी देख, आई मीन आंटी से देख के आता हूँ। ये वाली आंटी हम लोग को कितना प्राइस देना चाहती है। मैंने तेरह हज़ार लगाया है एंड ये हम लोग को ना, तुम तो रहने दो यार, तुम चले जाओ यहाँ से चुपचाप। एंड इस वाले आंटी को तो फिर मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना ये गाड़ी सेल कर दी जाए, क्योंकि बारह हज़ार दे रही है जिसमें हम लोगों को कुछ साढ़े नौ हज़ार के आसपास का खर्चा हुआ है, तो ये काफ़ी सही प्राइस है। एक गाड़ी हमने बिक चुकी है, ये वाली गाड़ी के लिए अभी तक का कोई कस्टमर आया नहीं है। मुझे ये पता चला कि हम लोग को टैब से वो होता है। अ, मैंने थोड़ी सी गलती कर दी थी, अ, टैब से ये बेसिकली होता है। एंड ये गाड़ी साफ क्यों नहीं हो रही है? अच्छा अब हो रही है। कुछ ज़्यादा ही स्लो नहीं हो रही है ये साफ? अरे इसको साफ कैसे करना है? ओके होगी होगी। क्लीन द स्पॉट. देखो इससे हम लोगों को काफ़ी सही तरीके से दो दो करके भी सही बट ई एक्स पी मिल तो रहे है ना। एंड ये इतना लेट कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, पता नहीं क्यों, बट ये ढंग से साफ नहीं हो रही है। ये अब हो रही है साफ। ओके और भी गंदगी है एक ही जगह पे।
फटाफट से इसको साफ करते हैं एंड लेट्स सी कि क्या कोई कस्टमर आता है इस गाड़ी को लेने के लिए या नहीं। एंड यहाँ से भी गंदी हो रखी है, इसको भी साफ करो जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, ये भी हो गया। अब और कहाँ से रह रहा है गाड़ी साफ करना, ये यहाँ से। ओ नो यार, रात हो गई है। अ, अभी गाड़ी आएगी तो दोबारा गंदी हो जाएगी। फटाफट से ऑफिस को बंद करते हैं एंड मैं फटाफट से सोने चलता हूँ एंड फिर आप लोग से मिलता हूँ अगले दिन। और राइट गाइस यार, तो मैंने अ, दोनों गाड़ियाँ बेच दी है। एक गाड़ी ने तो अपने को धोखा दे दिया। लाइक ये जो मैं दो हज़ार रुपये की एक गाड़ी खरीद के लाया था वो अपने को सिर्फ लाइक उस पर अपने को दो हज़ार सात सौ नब्बे रुपये का खर्चा हुआ एंड मैं उसको सिर्फ दो हज़ार आठ सौ कुछ में बेच पाया हूँ। कोई खरीद ही नहीं रहा था उस गाड़ी को, बहुत ही फालतू गाड़ी है। अब मुझे समझ में आ चुका है ऐसी गाड़ियाँ तो नहीं खरीदनी है। मैंने जो एक और जो गाड़ी खरीदी थी वो काफ़ी सही है एंड मुझे ये ट्रक दिख रही है, मुझे ये ट्रक खरीदना है। ये ट्रक काफ़ी सही प्राइस में बिक सकती है मेरे को लग रहा है। लास्ट टाइम तो इसका प्राइस कुछ ज़्यादा ही था, पाँच छः हज़ार का था। अ, तो अभी देखते हैं, ये वाली आंटी से बात करते हैं कितने की देती है। अ, दो हज़ार चार का मॉडल है, चार हज़ार चार सौ। ओके ठीक है, ये सही है मेरे को, मैं खरीद लेता हूँ इसको। I hope you will be satisfied with this with the car. ठीक है, अपने को दस प्लस एक्सपी भी मिल गया। फटाफट से इस कार को एक बार ही चेक करते हैं, इसमें कुछ भी। अरे भाई साहब बहुत डैमेज है यार, मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि, अ, ठग दिया है मेरे को। खैर ठीक है, कोई नहीं। रिपेयर वन में मैंने भेज दिया गाड़ी को। अभी मुझे एक बार ही चेक करने दो मेरे पास कितना स्किल हुआ है। थर्टी वन, ओके, अभी थोड़ा सा ज़्यादा और चाहिए होगा अपने को। फटाफट से और भी गाड़ियाँ ढूंढते हैं एंड उनको सेल करते हैं। एंड आज मैं एटलीस्ट बार्गेनिंग स्किल तो अपने पास लेके जाऊंगा। पैसे वैसे तो देखते हैं क्या ही होता है। मेरे पास अभी फ़िलहाल को काफ़ी टाइम लग रहा है। एक हज़ार नहीं यार, इतना चीप भी नहीं खरीदना है, ये कुछ ज़्यादा ही सस्ती हो गया है गाड़ी। अ, अपने को मिनिमम पाँच छः हज़ार का गाड़ी चाहिए। ये मेरे को काफ़ी सही लग रहा है, वॉक्स वैगन लग रहा है ये गाड़ी। एक बार ही पूछ के देखते हैं मैडम कितने की दे रहे हैं। थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी फोर सही है, खरीद लो। अ, ये मुझे सही लगी ये गाड़ी। अ, इसको मैंने खरीद लिया। Unfortunately the price is not negotiable. Okay, इसको भी भेज दो रिपेयर वन के लिए। एंड अपने जो ट्रक था हम लोगों ने भेजा वो भी तो रिपेयरिंग में है, तो दो गाड़ी कैसे रिपेयरिंग वन में आ गई है मुझे नहीं पता, बट ठीक है कोई नहीं। ये देख लेते हैं ये गाड़ी कितने की है। ये तो सस्ती है, ये मैं नहीं खरीद रहा। ये अभी मैं देख के गया, पता नहीं क्या चल रहा है मेरा। मैं और थोड़ी सी गाड़ियाँ ढूंढता हूँ एंड फिर आप लोगों से मिलता हूँ। थोड़ा गाड़ी परचेज वर्चेज करते हैं। अभी नौ हज़ार रुपये है अपने पास। अ, मुझे वही गाड़ी चाहिए यार दोबारा जो मैंने अ, बेची है अभी। यार तेरह हज़ार की, लाइक बारह तेरह हज़ार कुछ आसपास बिकी है। ये है क्या वो गाड़ी?
शायद लग तो रही है, या फिर ये कुछ अलग लग रही है मेरे को। हाँ ये कोई और गाड़ी है, मुझे पता है। उसका पीछे का जो लाइट्स थी वो निसान जीटीआर की तरह है, बट ये नहीं है। ओ भाई साहब ये 2021 का मॉडल है। ओ भाई साहब 43,000, इतना तो प्राइस नहीं है मेरे पास। ये देखते, ये तो मेरे को भाई साहब बहुत ही महँगी गाड़ी लग रही है देखने की। अ, बात करके देखते हैं एक बार ही कितने की गाड़ी है ये। अ, नहीं रहने दो तुम, रहने दो, रहने दो। चालीस हजार की गाड़ी है ये। अ, ओके मैं और कोई गाड़ी ढूंढता हूँ, आप लोग फास्ट फॉरवर्ड में देख सकते हो गेम को वैसे तो। अ, तो आप लोग फास्ट फॉरवर्ड में देखो, मैं और कोई गाड़ियाँ ढूंढता हूँ एंड फिर आप लोग से मिलता हूँ। अ, सीधा थोड़ा बहुत और पैसे वैसे अर्न करने के बाद एंड थोड़ा सा लाइक समझ रहे हो ना क्या बोलते हैं उसको, अम, थोड़ा और अमीर होने के बाद। एंड मुझे आज एटलीस्ट बार्गेनिंग स्किल तो चाहिए, वो भी हम लोग स्किल लेने के बाद ही मैं आप लोगों से मिलता हूँ।
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ऑल राइट, तो गाइस यार फाइनली मैंने तीनों गाड़ियों को बेच दिया है। फ्राइडे हो चुका है, अपना पांचवा दिन है ये बिजनेस का। हम लोगों ने पाँच दिन में इक्कीस हजार रुपये इकट्ठा कर लिया है, तो ये काफ़ी सही स्टार्ट हुई है अपनी गेम। ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ आ चुके हैं अपने पास, लाइक अपने पहले एपिसोड में ही। तो इस गेम को हम लोग धीरे धीरे और आगे लेके जाएंगे। अभी तो हम लोग फिलहाल को सस्ते सस्ते आठ दस हज़ार के गाड़ियाँ खरीद रहे हैं। एक ज़माना आएगा जब हम लोग चार साढ़े चार लाख की गाड़ियाँ खरीदने वाले हैं, काफ़ी महंगे महंगे गाड़ियाँ खरीदने वाले हैं। सो या आज के इस वीडियो को मैं बस यहीं पे एंड करता हूँ। एंड मैं, मैंने बार्गेनिंग वाली स्किल भी अनलॉक कर ली है। ये देखो मेरे पास अभी ये एक बार्गेनिंग है ऑलरेडी है, एंड ये एक स्पॉन्ज है। अगला मुझे ये वाला चाहिए होगा बार्गेनिंग, बेटर बार्गेन, जिससे कि मैं you can buy a car for a lower price और sell a car for a higher price, जिससे कि मैं अगर कोई भी गाड़ी खरीदने जाऊँ तो मैं उसको सस्ते में खरीद सकता हूँ, और भी ज़्यादा सस्ते में, या फिर और भी ज़्यादा महंगे में भी खरीद सकता हूँ। तो या इससे अपने को और फ़ायदा होने वाला है। सो या आज के इस वीडियो को मैं बस यहीं पे एंड करना चाहता हूँ। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद होगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना। इसमें लाइक अपना, अपने पीओवी को चेंज नहीं कर सकते हैं, नहीं तो मैं थर्ड पर्सन फ्रंट में जाके आप लोगों को दिखाता, बट खैर ठीक है, कोई नहीं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, एंड मैं मिलता हूँ आप लोग से अगली वीडियो में। Till then good bye.